जटपट दुकान, स्टोर बनाने से आपके स्टोर को हर घर तक ले जाने ता बिग ब्लिस, बिग ब्लिस, हर कारोबारी की, खुशियों की चाबी, खुशियों की अपनी दुकान जानेंगे कि शाम, आज सुभा की कारोबारी सत में कमुनिटी बजार का दिन है, हफ्ते का आखरी कारोबारी दिन है, शुकरवार का दिन है कमुनिटी बजार में कितनी मंदी थे, जी देखने को मिल रही है, और उस पर रूपा मैंतर की क्या रहा है, इस अब जानने की कोशिश करेंगे सब सब चुरुबात करेंगे, हम यहाँ पर नौन एगरी कमुनिटी में सोने और चांदी से, लेकिन कमुनिटी अपडेट लेने से पहले आप बता दूँ, आगई है एक ऐसी एप जिसके दुआरा आप लॉगडाउन में भी घर बैठे बैठे बैठे, बिना एक रुपया खरच करें पैसा कमा सकते हैं, एप का नाम है इस एप के जरीए आप घर बैठे बैठे पैसा कमा सकते हैं, अगर आप पहले से कुछ किसी चीज को बेचते हैं तो आप उसकी सेल्स बढ़ा सकते हैं, या फिर आप कोई सुडेंट है या कोई ग्रहनी है तो आप माई बिग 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 इस एप को इंस्टॉल करने के बाद आपको इस पर अपना स्टोर बनाना है जिस चीज का भी समाना बेचना चाह रहे हैं उसके प्रोडक्स चड़ाने हैं और फिर आपके पास ओर्डर्स आने शुरू हो जाएंगे आपको कोई चिंता नहीं करनी है कि समान के ओर्डर्स कहां से आएंगे ग्रहा की सेल्स कैसे बढ़ेगी समान की इन्वेंटरीज की जो लेखा जो ही है ये सब कौन करेगा सारा का सारा कुछ माई बिगलिस एप आपके अंदर ही करके देती है ये सारे फीचर ये सारी फैसलिट का बजार कैसा रह सकता है रुपजी देख रहे हैं गोल्ड सिल्वर आज हफते के आखरी कारोबारी दिन भी वही अपना सेम ट्रेंड फॉलो करते वे नजर आ रहे हाला कि खबरे ये भी निकल के सामने आई है कि यूएस का कुछ डेटा आने वाला है जिस पर निवेशकु कारोबार देखने को मिलेगी और आने वाला कारोबार इस अबतर सोने चांदी के लिए क्या से रह सकता है देखिए सोना और चांदी के अंदर अभी जो है साइडवेज मुमेंटम एक्सपेक्टेड है ना बहुत जादा गिरावल की उमीद है जैसा कि एक्सपेक्टिया जा और अभी जो रेंज बनती हुई दिखाई दे रही है वो 1760 डोलर से लेकर 1780 या फिर 1800 मैक्सिमम अपसाइड में एक बार मार्केट देखने को मिल सकता है आज हफते के आफरी कारोबारी दिन भी साइडवेज मुमेंटम एक्सपेक्टेड है और अगले हफते के शुरुआत भी इनी रेंज के बीच में होती हुई दिखाई दे सकती है तो यानि कि यह जो लेवल्स मोजुदा दरही जो देखने को मिल रही है सोने चांदी की अगला कारोबारी सब्ता भी इनी लेवल्स के साथ शुरू होता हुआ नजर आ सकता है रुपजी बात करें कच्छे तेल क लेवल्स आज भी ठीक ठाक देखने को मिल रहे है आपको क्या लगता है ऐसे में कच्छे तेल आगी बढ़ेगा या फिर घटेगा देखिए कच्छे तेल में अभी देखिए कल जो पॉजिटिव मोमेंटम बना हुआ था उसके बात से अभी फिर से गिरावट जो है आज हम तो मुझे लगते है कि आज इंटरडे में कच्छा तेल जो है वो त्रेपन सो तक नीचे लुड़क सकता है वहीं उपर में चोपन सो बीस तक की रेंज पकड़ सकता है यानि उपरी स्थरों पर मुनाफ़ा वसूली है क्योंकि देखिए अभी कुछ क्लारेटी नीकल नहीं आता है जादा तो फिर कच्छा तेल वापिस से बाउंस बैक दिखाता हुआ नजर आ सकता और इसमें एक तेजी बन सकती है लेकिन इंटरडे प्रोस्पेक्टिव से हफटे के आज़ी कारोबारी बिल रेंज जो है इसकी त्रेपन सो से लेकर चोपन सो बीस सच पिलाल बनत क्यांकि इससे पहले जो वेरियंट आया था डेल्टा वेरियंट वो काफी जादा खतनाक था उसमें काफी लोग की जाने गए थी आवजा ही कम हुती निजर आयी थी लॉगड़ॉन भी काफी समय तक रहा था और अब यह जो नया वेरियंट आया है कोरोना का ओमिक्रॉन ड लगी हो हाला कि लॉगड़ॉन कहीं कहीं देशों में लग चुका है वर्फर हों पर जैसे फॉर एक्जांपल बात की जाए ब्रिटेन की तो ब्रिटेन वर्फर हों पर फिर से लॉटा है लेकिन आगे जाके क्या रहेगा कैसे रहेगा अभी देखना बाकि है जिसकी वाज स कच्च तेल में अभी उठापटक का महुली है जारी रह सकता है रूपजी बात करें यहां से अकर बेस मेटल्स की तो बेस मेटल्स में देख रहे हैं कि कॉपर 4.3 डॉलर पर ट्रेड करता नजर आ रहा है और MCX जिंक निकल और लेट आज लाल निशान पर दिख रहे हैं आ चाइना का इंफ्लेशन जो है वो थोड़ा सा बढ़ता हुए दिखाई दिया था कुछ एक डेटा इसा निकल कर आया था जिसकी वज़े से बेस मेटल के उपर दबाव बना था और निकल आप देखी अच्छा परफॉर्म कर रहा है बी जिंक और अलुमिनियमें भी एक अज के लिए क्या टॉपिक्स रहेंगे अफते के आखरी कारुबारी दिन दिखी आज मुझे लगता है कि आप रूट जो है वो फिसल सकता है कुरूब में आप गिरावर्त की और जा सकते है वहीं निकल वी आई 1540 से 1520 की रेंग दिखा सकता है वहां पर एक बाइंग इनि पर रुखेंगे छोटे से ब्रेक के लिए ब्रेक के बाद जल्द लोटेंगे और चर्चा करेंगे आपे क्रिशी फसलो के बारे में कहीं जाएगे गणी बने रही है माई साथ मार्केट अमसी वी पर